ओम शांति। स्वयं ज्ञान के सागर ने हम सभी को सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान दिया। हम कितने महान थे, देवी देवता थे, संपूर्ण निर्विकारी थे। सृष्टि भी सतोप्रधान और प्रकृति भी सतोप्रधान थी। एक सुंदर युग, स्वर्णिम युग था। हम धीरे धीरे नीचे उतरे द्वापर युग से। पुण्यों के साथ थोड़े थोड़े विकर्म भी होने लगे और कलयुग में पुण्य कम और पाप कर्म ज़्यादा होने लगे। कलयुग के अंत में सभी आत्माएँ अपने पाप और पुण्यों का खाता साथ लेकर चल रही हैं। किसी के पुण्य उदय हैं, किसी के पाप उदय हैं, किसी के कभी पाप उदय हो जाते हैं, कभी पुण्य उदय हो जाते हैं। तो हम सभी इस खेल को अच्छी तरह जानते हैं। भाग्य भी क्या है? कर्म और फल का चक्र भाग्य कहलाता है। जिसके साथ जो कुछ हो रहा है उसके कर्म ही उसके लिए जिम्मेदार हैं। कई लोग इसमें भगवान को दोष देते रहते हैं। भगवान को दोष देने की ज़रूरत नहीं है। भगवान का किसी के कर्मों में कोई इंटरफेरेंस नहीं है। उसने तो ज्ञान दे दिया। अब ज्ञान के आधार से कर्म तुम्हें करने हैं। कर्म करने में आत्मा स्वतंत्र है, ये हमारी इंडियन फिलोसॉफी में भी इसकी बहुत चर्चा है। कर्म करने में कोई भी परतंत्र नहीं है। क्या करना है और क्या नहीं करना है, इसका निर्णय हर एक को स्वयं लेना होता है। तो जिसके पुण्य बहुत ज़्यादा हैं, उनकी स्थिति श्रेष्ठ है। उनके सामने परिस्थितियाँ बहुत कम हैं, इसलिए उनकी स्थिति अच्छी रहती है। अब पाप और पुण्य दोनों का खेल जीवन में साथ साथ चल रहा है। जो योगी हैं, जो ब्रह्मवत्स हैं, जिनके पास संपूर्ण ज्ञान की लाइट है, वे भी इस चक्र में हैं। बहुतों के लिए ये चक्रव्यूह है। बहुत लोग इस चक्रव्यूह में उलझते रहते हैं, लेकिन हमें ज्ञान के बल से, चाहे वो ड्रामा का ज्ञान हो, चाहे और बहुत सारी बातें बाबा ने हमें कही हैं, उनको स्मृति में रखते हुए अपनी स्थिति को अचल अड़ोल बनाना है, अपने चित्त को पूरी तरह शांत भी करना है कि मेरे साथ जो कुछ हो रहा है वही सत्य है, क्योंकि उसके पीछे मेरे ही कर्म जिम्मेदार हैं।
अगर मैं परेशान हूँ तो इसका जिम्मेदार कोई और नहीं। लोग बहुत कहते हैं, ये व्यक्ति मुझे बहुत परेशान करता है, इस व्यक्ति ने मुझे तंग कर दिया है, ये व्यक्ति मुझे बहुत दुख देता है। ठीक है, ऐसा आपको दिखता होगा, उस व्यक्ति की भी गलती है, परंतु परेशान तो आप खुद होते हैं ना, दुखी तो आप खुद होते हैं, तंग भी आप खुद हो रहे हैं। हम अपनी ऐसी स्ट्रांग अचल अडोल स्थिति भी बना सकते हैं कि तंग करने वाले तंग कर कर के खुद तंग होके परेशान हो जाएं कि ये तो तंग होते ही नहीं। उनकी इस कमजोरी को हम अपने को शक्तिशाली बनाने में यूज कर सकते हैं। तो ये हमारे ऊपर है, हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना है। इसलिए अपनी स्थिति को एक रस और अचल अडोल बनाना है तो अपने चित्त को शांत करना है, और उसके लिए ये संपूर्ण ईश्वरीय ज्ञान हमारे लिए अनमोल निधि है। इसको हम यूज करें। ज्ञान हमारे लिए ज्ञान न रह जाए, वो किताबों में, डायरी में, हमारी मुरली में लिखा हुआ न रह जाए। भगवान हमारा साथी है, इस नशे हम में हम स्थित हो जाएं तो बेफिक्र बादशाह बन जाएंगे। इस संसार में कोई बड़ा आदमी किसी को साथ दे वो भी बड़ा निश्चिंत रहता है। हमें तो साथ दे रहा है स्वयं भगवान, तो कितनी निश्चिंतता, कितनी अचल अडोल स्थिति हमारी होनी चाहिए। तो आइए हम एक दृढ़ संकल्प करें, छोटी छोटी बातों में हम विचलित नहीं होंगे, अचल अडोल रहेंगे। तो छोटी छोटी बातें हमारी शक्तियों को नष्ट नहीं करेंगी, और फिर ये बची हुई शक्तियां हमें काम आएंगी उस समय जब बड़ी समस्याओं का हमें सामना करना पड़ेगा। तो पहला ध्यान देंगे, छोटी छोटी बातों में विचलित नहीं होना है। ओम शांति।